गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ ठीक होंगे। आप सभी का बहुत बहुत आभार कि आप हमारे चैनल पे आकर और इतना व्यू जा रहा है, बहुत अच्छा है, अच्छा खासा व्यू जा रहा है हमारा भी अपने चैनल पे। तो आप सभी का फिर से आभार। एक दो बुद्धिजीवी लोग हमारे साथ थे और उन्होंने कमेंट किया कि सर आप ये वीडियो डालते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, और आप ऐसा करिए कि एक आध ठो वीडियो जो डालिए एजुकेशन पर्पज़ से डालिए, यानी कि कुछ पढ़ाई के माध्यम से डालिए। तो मैंने सोचा कि क्यों ना हमारे विद्यालय में बहुत सारे अभी न्यू स्टूडेंट्स हैं और न्यू स्टूडेंट्स को writing लिखने में काफ़ी तकलीफ हो रही है, काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक writing skill के लिए एक वीडियो बनाया जाए और बच्चे को समझाया जाए कि writing का लिखने का तरीका क्या है। तो आज हम वीडियो में वही सीखेंगे कि writing कैसे लिख लिखना है अपने विद्यालय में और ए बी सी डी जो है वो किस लाइन पर टच करता है। तो ज़्यादा समय यहाँ वक्त नहीं बिताते हैं, सीधा हम अपने कॉपी पर आते हैं और देखते हैं कि writing skill writing कैसे लिखा जाता है। चलिए स्टूडेंट, तो अब हम लोग देखते हैं कि इंग्लिश का writing का कॉपी जो है उसमें writing किस प्रकार से लिखना है। तो सबसे पहले आपको कुछ बेसिक नॉलेज रखना पड़ेगा। जैसा कि मैंने अभी बताया था कि हमारे विद्यालय में कुछ न्यू स्टूडेंट्स हैं और उन्हें ये समझ नहीं आता है कि सर मीन्स उन्हें यदि writing लिखने के लिए बोला जाता है तो घर से लिख कर लाते हैं, तो उनका ये पता नहीं है कि ए कहाँ जाएगा, बी कहाँ लिखाएगा, या स्मॉल ए कहाँ लिखाएगा, स्मॉल बी कहाँ लिखाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अपने विद्यालय का नियम, हमारे यहाँ जो writing लिखने का नियम है वो कुछ इस प्रकार से है कि आपको यदि writing का कॉपी मिला है, writing का कॉपी है आपके पास, तो सबसे पहले आपको ऊपर में यहाँ डेट डालना है। ये आपका डेट का कॉर्नर में जगह खाली है, तो आज हम मान लेते हैं कि आज तीस तारीख है, तो यहाँ लिखेंगे तीस ऑब्लिक दे के छः और दो हज़ार बाईस, ये लिख दिया मैंने। यदि आप चाहें तो यहाँ पेज नंबर डाल सकते हैं, अन्यथा नहीं भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा आप लोग यहाँ जो न्यू वाले स्टूडेंट्स आए हैं, यहाँ पर जो आपका चैप्टर का नाम लिख देते हैं, ये आपको नहीं लिखना है। मैं फिर से बता दूं, ये आपको नहीं लिखना है। बस इसलिए मैं बता रहा है क्यों बता रहा हूँ कि आपको यहाँ नहीं लिखना है, क्योंकि उससे गैदरिंग हमें लगता है और हमें नहीं, हमें नहीं लगता है कि उसमें writing में कोई ज़रूरत है। चलिए इसके बाद हम लोग अब आते हैं, तो मान लेते हैं कि आपको जो writing लिखनी है, तो ये writing आपको जब भी आप स्टार्ट करेंगे लिखने के लिए, मैं ए बी सी डी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं writing की बात कर रहा हूँ। ये आप यहाँ से लेकर के ये इतना जो है ये आप इतना गैप कर देंगे, मतलब इतना आपको लिखना नहीं है। यानी आपको जब भी स्टार्ट करना है तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, इनिशियल में इतना छोड़ देना है। देन आफ्टर आपको यहाँ से लेकर के नीचे यहाँ तक लिखना है, यहाँ तक आप लिखेंगे और नीचे आपके पेरेंट्स का साइन होना चाहिए, पेरेंट्स का साइन होना चाहिए।
पेरेंट्स साइन होना चाहिए यहाँ पे आपका। और इसके अलावा मैंने बताया था आपको असेंबली टाइम में भी मैंने बताया था कि आप यहाँ पर आप लिखेंगे कि कितना देर में आपका writing लिखा है। और writing जब भी लिखना है तो अपने पेरेंट्स के साथ में लिखना है और पेरेंट्स के साथ में देख लिखने के बाद आपको यहाँ टाइम मेंशन करना है कि मैंने फिफ्टीन मिनट में लिखा या ट्वेंटी मिनट में लिखा या टेन मिनट्स में लिखा और नीचे आपके पेरेंट्स उसी समय आपके साइन करेंगे। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो एक ही बार में पेरेंट्स से पूरे कॉपी में साइन करवा लेते हैं और सिर्फ मीन्स उसको बोला जाए तो गलत बिहेव करके और इस प्रकार से लेकर आ रहे हैं। तो ये सब आप लोग अपने मैनेज करिएगा। अपने पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट है, यदि पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप तभी बच्चे का कॉपी में साइन करें जब बच्चा आपके सामने writing लिख रहा हो। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने बताया कि ए बी सी डी हम लोग लिखने के लिए पता करेंगे कि ए बी सी डी कौन से लाइन पे स्मॉल वाला जाता है, कौन से लाइन पे कैपिटल वाला जाता है। तो मैं आपको सबसे पहले आपको जूम करके थोड़ा दिखा दूँ। यहाँ देखिए, जब भी writing लिखिएगा तो चार लाइन होता है, फोर लाइन्स का कॉपी होता है और चार लाइन में ऊपर का दो, ऊपर का एक लाइन और नीचे का एक लाइन रेड लाइन होता है, इसको बोला जाता है रेड लाइन। और बीच का जो दोनों लाइन होता है इसको बोला जाता है ब्लू लाइन। मैं आपको बता दूं, और इसी से आपको समझ में आएगा कि कौन से लाइन पे कौन सा लेटर जाएगा। तो ये हम लोग चार लाइन, फिर आप देखेंगे यहाँ भी देख, देख रहे हैं चार लाइन, इसके अलावा नीचे भी देख रहे हैं चार लाइन, यानी इसी प्रकार से चार चार लाइन करके बहुत सारे नीचे तक लाइन बने हुए हैं। और ये चार लाइन का मतलब हुआ चार लाइन है तो खाना हो जाएगा एक, दो और तीन, ये तीन ही खाना रहेगा लेकिन लाइन आपका चार हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अगले पेज में स्टार्ट करते हैं और हम लोग स्मॉल और कैपिटल दोनों को एक ही बार में करते चलेंगे कि ए वाला कहाँ जाएगा और कैपिटल ए कहाँ जाएगा, स्मॉल ए कहाँ जाएगा। तो सबसे पहले यदि कैपिटल ए की बात किया जाए तो कैपिटल ए देखिए आपका ये रेड लाइन से लेकर ब्लू लाइन तक आएगा और ये इधर तक आएगा और जो स्मॉल वाला ए रहेगा ये बीचों बीच में लिखाएगा। ये आपका ए हो गया बाबू। इसके अलावा बी की बात की जाए तो बी आपका भी रेड लाइन से लेकर के और स्मॉल ये ब्लू लाइन तक आएगा और स्मॉल वाला की बात की जाए तो ये यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आएगा और ये वाला इधर तक आएगा, ये ब्लू लाइन में ही घूम जाएगा। इसके अलावा यदि सी की बात की जाए तो फिर से सी में बता दूं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आएगा और स्मॉल की बात की जाए तो ये बीच में ही घूम जाएगा। डी की बात की जाए तो डी आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक। आप एक बात गौर कर रहे होंगे, यदि आप आपका दिमाग कुछ काम कर रहा होगा तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि जो स्मॉल और कैपिटल है कुछ बस एक ही चीज़ का आपको याद रखना है। देखिए आपको आगे भी देखेंगे तो फिर समझ में आएगा, मैं आपको लास्ट में बताऊंगा अभी। ई देखिए ये आपका यहाँ तक आएगा और ये इधर तक आएगा। इसके अलावा एफ की बात की जाए तो यहाँ ये और ये यहाँ तक आएगा। जी की बात की जाए तो ये देखिए ये रेड लाइन ऊपर से स्टार्ट होगा और ब्लू लाइन बीच में, और ये देखिए नीचे स्मॉल वाला नीचे तक जाएगा। जी हो गया। जी के बाद एच, एच आप देखेंगे गौर करेंगे तो आप कुछ गौर कर रहे होंगे और यदि गौर करेंगे तो कमेंट में अब तब तक आंसर दीजिए आप हमें। एच, एच के बाद आई, आई देखिए ये इस तरह से और ये स्मॉल वाला इसे। जे, ये देखिए जे हो गया और के, तो के फिर से आप गौर कर रहे होंगे और आप गौर कर रहे होंगे तो आ, उसका आंसर दीजिए आप हमें। के के बाद एल की बात की जाए तो फिर से ये यहाँ तक और ये यहाँ तक। एम की बात की जाए तो एम, ये देखिए ये आपका एम हो गया और स्मॉल एम की बात की जाए तो ये ऐसे हो गया। एन, ये देखिए एन हो गया और ये स्मॉल एन हो गया। ओ सॉरी, ये नीचे तक ही टच होगा और ये बीच में आएगा। पी ये यहाँ तक आएगा और ये नीचे तक आएगा पी। हालांकि कुछ लोग पी नीचे से ही देते हैं या फिर कुछ लोग ऐसे भी देते हैं या पी लोग ऐसे भी देते हैं, दोनों तरीका से मैं बता देता हूँ। स्मॉल वाला पी के बाद यदि क्यू की बात की जाए तो ये आपका क्यू हो गया और ये नीचे से क्यू स्मॉल वाला। क्यू के बाद आर, तो ये आपका आर हो गया। आर के बाद एस, कुछ इस प्रकार से स्मॉल वाला ऐसे भी और ऐसे भी काट देते हैं और लोग ऐसे भी देकर छोड़ देते हैं, दोनों में से आप कुछ भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद टी ये हो गया और टी स्मॉल वाला ये हो गया। टी के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं यू में, तो ये यू आपको फिर से ये तीन लाइन तक और ये इतना तक आकर के घुमा देते हैं। भी ये तीन लाइन तक और ये बीच वाला में स्मॉल वाला यू भी। डब्लू की बात की जाए तो ये एम का उल्टा होगा, ये हो गया डब्लू कैपिटल और ये डब्लू स्मॉल। इसके बाद एक्स, फिर से ये तीन लाइन और ये सिंगल लाइन। इसके बाद बाई, तो बाई देखिएगा अब ऊपर से ये हो गया कैपिटल वाला और नीचे से हो गया आपका स्मॉल वाला, ये नीचे तक टच होगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग। बाई के बाद जेड और ये जेड स्मॉल वाला, यही है आपका। अब जब भी आप लोग लिखने के लिए स्टार्ट करेंगे, जब भी आप लोग थोड़ा आप देख लीजिए, मैं आपको ये करके दिखा देता हूँ। जब भी आप लोग लिखने के लिए जब स्टार्ट करेंगे तो आपको जहाँ कैपिटल ए का यूज करना है तो आप देख लीजिए कि कहाँ आपको कैपिटल ए दिखाई दे रहा है, कहाँ तक कौन से लाइन तक आएगा, और स्मॉल ए की बात की जाए तो वो कौन से लाइन तक आएगा। आपने एक बात गौर किया होगा, जब भी हम लोग कैपिटल का यूज कर रहे हैं तो ये रेड लाइन, ब्लू लाइन और ब्लू लाइन तक कितना ही तक आकर सिमट जा रहा है। और जबकि स्मॉल की बात की जाए तो जब भी आ रहा है तो आपका बीच का लाइन से घूम रहा है। देखिए यदि जी की बात की जाए तो ये नीचे तक आ रहा है, बाई का बात किया जाए तो नीचे तक आ रहा है, क्यू का बात किया जाए तो नीचे तक आ रहा है, पी का बात किया जाए तो नीचे तक आ रहा है। और इसके अलावा जो भी है कैपिटल में वो आपको ऊपर से तीन लाइन तक आएगा, उससे नीचे कैपिटल में नहीं जाएगा। तो इस तरह से आज का वीडियो रहा, और यदि वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए आपको और भी किस तरह का वीडियो चाहिए। एक, एक दो लोग हैं जो बिल्कुल बता रहे थे कि सर आपका वीडियो तो मैं देखता हूँ, लेकिन कुछ एजुकेशनल पर्पज़ से वीडियो डालिए, तो मैंने डाला। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, गुड वाला कमेंट करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, अपने उन लोगों के साथ जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक हमें इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, जय हिंद।